हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ने वाले हैं PRIORITY ENCODER। अब PRIORITY ENCODER मतलब क्या होता है, यहाँ पर इनपुट की प्रायोरिटी डिसाइड होती है और उस प्रायोरिटी के हिसाब से हमको आउटपुट मिलता है। तो अब देख लेते हैं क्या होता है PRIORITY ENCODER। A PRIORITY ENCODER is an encoder circuit that includes the priority function. मतलब जो भी आपको प्रायोरिटी फंक्शन डिफाइन होगा वो उस PRIORITY ENCODER में इंक्लूड होना चाहिए। अब देखते हैं कि प्रायोरिटी फंक्शन क्या होता है। जैसे मान लो कि आपके पास फोर इनपुट्स हो, अगर आपके पास फोर इनपुट्स हो तो आपके फोर इनपुट्स हैं D zero, D one, D two and D three, और इन फोर इनपुट्स के डिफरेंट वैल्यूज अगर हम जीरो वन देखें तो आपके पास टोटल सिक्सटीन ऑप्शंस होंगे। ये zero zero zero, zero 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 one ऐसे आप जाएंगे, लास्ट वाले ऑप्शन होंगे वन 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 जीरो, जो कि आपका नंबर रहेगा फोर्टीन और ये रहेगा फिफ्टीन के लिए वन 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 वन। तो ये आपके सिक्सटीन ऑप्शन हुए। अब सिक्सटीन ऑप्शन में अगर आपने इस तरह से प्रायोरिटी डिफाइन की, आपको सबसे पहले आपकी प्रायोरिटी बतानी पड़ेगी। अगर आपने डी थ्री को हाईएस्ट प्रायोरिटी दी, मतलब जिस इनपुट की सबस्क्रिप्ट हायर है उसकी प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा है। आप अभी यहाँ पर लेट कैसी, ये जो फोर इनपुट्स के लिए डिफरेंट ऑप्शन बताए हैं, इसके अंदर अगर आप प्रायोरिटी डिफाइन करें तो आपकी प्रायोरिटी प्रायोरिटी इस हिसाब से डिफाइन है कि जो सबसे बड़ी सबस्क्रिप्ट होगी उसकी सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी होगी। मतलब डी थ्री की priority D two, D one, D zero से ज़्यादा है, डी टू की प्रायोरिटी डी वन और डी जीरो से ज़्यादा है, डी वन की प्रायोरिटी डी जीरो से ज़्यादा है और डी जीरो के लिए कोई प्रायोरिटी नहीं, डी जीरो जो होगी वही वैल्यू होगी। मतलब इसकी प्रायोरिटी हाईएस्ट है, इससे कम डी टू की, इससे कम डी वन की, इससे कम डी जीरो की। ये आपको पहले पता होना चाहिए कि किसकी प्रायोरिटी है। अब अगर इस तरह से प्रायोरिटी डिफाइन हो तो उसमें क्या होता है कि आपके जैसे ये फोर इनपुट्स हैं, तो फोर इनपुट्स में से अगर मान लो कोई भी दो इनपुट वन हो, जैसे ये तो कैसे इसमें एक ही इनपुट वन है, इसमें एक भी इनपुट वन नहीं है। अगर एक भी इनपुट वन नहीं है तो ये तो इनवैलिड इनपुट वाला केस हो जाएगा, PRIORITY ENCODER के लिए ये इनवैलिड इनपुट वाला केस हो जाएगा। लेकिन ये जो जीरो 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 वन वाला केस है, इसमें तो सिर्फ एक ही वन है, तो इसमें कोई प्रायोरिटी देने का सवाल ही नहीं उठता। लेकिन इसमें देखो जीरो जीरो वन जीरो, इसमें डी वन की वैल्यू वन है, तो डी वन की वैल्यू जब वन होती है तो डी वन की प्रायोरिटी डी जीरो से ज्यादा है, तो डी जीरो की वैल्यू कुछ भी हो, चाहे जीरो हो चाहे वन हो। देखो नेक्स्ट केस में डी जीरो की वैल्यू वन है, जब डी वन की वैल्यू वन होगी तो आपका जो आउटपुट में जो, जो इनपुट सिलेक्ट होगा आपका वही इनपुट सिलेक्ट होगा जिसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है। मतलब इस केस में आपका कौन सा इनपुट सिलेक्ट होगा, डी वन। इस केस में आपका कौन सा इनपुट सिलेक्ट होगा, डी वन। क्यों? क्योंकि यहाँ पे डी वन भी वन है और डी जीरो भी वन है, लेकिन डी वन की प्रायोरिटी डी जीरो से ज़्यादा है, इसलिए आपका इनपुट सिलेक्ट होगा डी वन। इस केस में आपका इनपुट सिलेक्ट होगा डी वन, क्योंकि यहाँ पर तो डी वन ही वन है तो ऑफकोर्स एक ही वन है तो वो सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर भी एक ही वन है तो सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर डेफिनेशन ये है कि अगर एक से ज़्यादा वन हो, किसी इनपुट में एक से ज़्यादा वन हो, जैसे देखो ये वाला जो इनपुट है जीरो वन जीरो वन, इसमें कितने इनपुट वन है, ये दो इनपुट वन है, तो अब किसको ज़्यादा प्रायोरिटी मिलेगी इन दोनों में से? ये डी जीरो के रिस्पेक्ट में है और ये डी टू के रिस्पेक्ट में है। अब आपका डी टू की प्रायोरिटी ज़्यादा है, आपने डिफाइन की है कि जिस जिसका सबस्क्रिप्ट बड़ा होता है उसकी प्रायोरिटी ज़्यादा होती है, तो यहाँ पर डी टू आपका इनपुट आएगा।
यहाँ पर इस इन, इन चारों इनपुट के लिए D three, D two, D one और डी जीरो की अगर ये वैल्यू हो जीरो वन जीरो वन, तो हमारी जो डिफाइंड प्रायोरिटी दी है उसके हिसाब से आपका इनपुट जो सिलेक्ट होगा वो डी टू सिलेक्ट होगा, क्योंकि आपने डी टू को प्रायोरिटी दी हुई है। जिसकी सबस्क्रिप्ट का वैल्यू ज़्यादा होगा जिस वन का, वो वाला इनपुट शो करेगा। तो इस केस में डी टू शो करेगा। नेक्स्ट केस में देखो डी टू डी वन दोनों की वैल्यू वन है, लेकिन डी टू की प्रायोरिटी ज़्यादा है तो इसका आउटपुट डी टू आएगा। इस केस में डी टू, डी वन और डी जीरो तीनों की वैल्यू वन है, लेकिन डी वन और डी जीरो की वैल्यू मैटर नहीं करती, जीरो हो या वन हो तो भी आपका, आपका जो इनपुट सिलेक्ट होने वाला है वो डी टू ही होने वाला है। देखो इन चारों केस में डी टू सिलेक्ट होगा, ये जो, ये जो चारों केस है ना, इन चारों केस में डी टू सिलेक्ट होगा। ये जो दो केस है जिनमें डी वन की वैल्यू वन है, डी जीरो की वैल्यू मैटर नहीं करती, वन हो या जीरो हो, डी वन सिलेक्ट होगा। इस अकेले केस में डी जीरो सिलेक्ट होगा और ये वाला केस जो होगा ये आपका इनवैलिड इनपुट वाला केस होगा। क्यों? क्योंकि सारे इनपुट्स की वैल्यू जीरो है। अगर हमारा प्रायोरिटी फंक्शन इस तरह से डिफाइन है कि अगर जिस भी इनपुट की वैल्यू वन होती है और उसका सब एक साथ काफी सारे इनपुट्स की वैल्यू वन हो तो वो वाला इनपुट आपको सिलेक्ट करना है जिसकी सबस्क्रिप्ट हायर हो। तो अब यहाँ पर तो किसी का भी वन नहीं है तो सिलेक्ट होने का सवाल ही नहीं उठता, इसलिए ये इनवैलिड इनपुट हो जाएंगे यहाँ पर, है ना। अब उसके बाद आप अगला देखिए, तो अब ये जो ऑप्शन है वन जीरो जीरो वन, इसका कौन सा इनपुट सिलेक्ट होगा? डी थ्री ही सिलेक्ट होगा, क्योंकि डी थ्री एक ही इनपुट है जिसकी वैल्यू वन है, तो ऑफकोर्स वही सिलेक्ट होगा। लेकिन ये वाले केस में देखिए वन जीरो जीरो वन, यहाँ पर डी थ्री की वैल्यू भी वन है और डी जीरो की भी वन है, तो डी जीरो की वैल्यू को आप चेक भी नहीं करेंगे। अगर आपने देख लिया कि हायर सबस्क्रिप्ट की वैल्यू वन है तो उससे लोअर वाली आपको चेक करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर डी थ्री ही सिलेक्ट होगा। इसके अगले केस में भी डी थ्री सिलेक्ट होगा। यहाँ पर डी टू, डी वन और डी जीरो की वैल्यू मैटर नहीं करती इन सारे केसेस में, मतलब ये जो आठ केसेस है, ये सिक्सटीन इन ऑप्शन में से ये जो एट केसेस हैं, इन सभी में कौन सा इनपुट सिलेक्ट होकर आएगा? डी थ्री। क्यों आएगा डी थ्री? क्योंकि यहाँ पर डी थ्री पर वन है, तो डी थ्री पर वन है तो हमारी डी थ्री की वैल्यू अगर वन है तो हमको D zero, D one, D two से कोई मतलब नहीं है। इसके बाद इन चार ऑप्शन में डी टू की वैल्यू वन है तो हमको डी वन और डी जीरो से मतलब नहीं है, इसलिए डी टू ऑप्शन आ गया है। ये दो में देखिए डी वन की वैल्यू वन है तो हमने डी जीरो को देखा ही नहीं, डी, डी वन सिलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर तो सिर्फ अकेला डी जीरो है तो इसलिए डी जीरो को सिलेक्ट किया, और यहाँ पर कोई भी वन नहीं है तो ये इनवैलिड ऑप्शन है, ये इनवैलिड ऑप्शन है और ये बचे हुए आपके फिफ्टीन ऑप्शन है वो वैलिड ऑप्शन है। तो अब हम इसका एक कॉम्पैक्ट ट्रूथ टेबल बनाते हैं। ये तो सिक्सटीन ऑप्शन का हुआ, इसका हम एक कॉम्पैक्ट ट्रूथ टेबल बनाते हैं, वो आपको समझ में आएगा। अब यहाँ पर हमने पहले हमारी प्रायोरिटी बता दी है कि प्रायोरिटी आपने क्या डिसाइड किया, the higher the subscript number the higher the priority of the input, मतलब जिसकी सबस्क्रिप्ट ज़्यादा होगी उस इनपुट की प्रायोरिटी हायर होगी। तो अब हमारे चार इनपुट हैं, अब चारों इनपुट की वैल्यू जीरो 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 है, चारों इनपुट की वैल्यू जीरो जीरो है तो आपके आउटपुट में कौन सा सिलेक्ट होगा वो मैटर ही नहीं करता है, डोंट केयर आता है, मतलब मैटर नहीं करता ये, क्योंकि आपके वैलिड नहीं है। ये जो वी है, वी आपका V is your valid bit indicator, मतलब ये आपकी वैलिड इनपुट है ही नहीं, इसलिए वी की वैल्यू यहाँ पर जीरो रहेगी। अब सेकंड केस में जब आपने जीरो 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 वन दिया है तो आपके डी जीरो की वैल्यू वन है, मतलब जिस इनपुट की वैल्यू वन है, अभी यहाँ पर एक ही इनपुट की वैल्यू वन है तो वही इनपुट यहाँ पर डी जीरो ही आएगा। डी जीरो का रेफरेंस जीरो जीरो से रहेगा तो इसका जीरो जीरो आपका आउटपुट आएगा।
तो ज़ीरो ज़ीरो रिप्रेजेंट किया और वी की वैल्यू वैलिड है तो वन आ गई। अब उसके बाद अगर मान लो कि आपके डी वन की वैल्यू वन है डी वन की वैल्यू वन है डी ज़ीरो की वैल्यू इस केस में मैटर ही नहीं करेगी ज़ीरो रखो या वन रखो आउटपुट आपका डी वन ही आना है अगर आपके डी टू और डी थ्री ज़ीरो डी टू और डी थ्री ज़ीरो हो डी वन की वैल्यू वन हो तो डी ज़ीरो की वैल्यू डोंट केयर कंडीशन आ जाएगी। देखो ये वाली, ये जो दो वैल्यू है ना, ये दो वैल्यू आएँगी इस केस में। देखो डी वन की वैल्यू वन है और डी ज़ीरो की वैल्यू इस केस में ज़ीरो है तो भी डी वन आउटपुट आ रहा है और इस केस में डी ज़ीरो की वैल्यू वन है तो भी डी वन आउटपुट आ रहा है। डी ज़ीरो की प्रायोरिटी कम है, ज़्यादा प्रायोरिटी डी वन की है, डी वन की ज़्यादा प्रायोरिटी इसलिए आउटपुट डी वन को देखते से डी वन आ गया है, डी ज़ीरो मैटर नहीं करता। लेकिन अगर इसके बाद के केसेस में यहाँ पर देखिए डी वन वन है लेकिन साथ में डी टू भी वन है तो डी टू की प्रायोरिटी फिक्स हो गई, अब डी वन मैटर नहीं करेगा। तो इन चार केसेस में क्या हो जाएगा, इन चार केसेस में डी टू की वैल्यू के हिसाब से डी टू आउटपुट आएगा, डी वन और डी ज़ीरो की वैल्यू मैटर नहीं करेगी। तो इन चार इन चारों केसेस में डी वन और डी ज़ीरो पे आप डोंट केयर कंडीशन लिखेंगे। तो यहाँ पर क्या हुआ कि आपने यहाँ पर डी वन की वैल्यू वन है, डी ज़ीरो की वैल्यू मैटर नहीं करती, आउटपुट आपका डी वन आएगा, मतलब वन आएगा तो वन को हम बाइनरी में जीरो वन से रिप्रेजेंट करते हैं तो जीरो वन, और ये वैलिड है इसलिए यहाँ पर वन। अब मान लो कि आपकी डी थ्री की वैल्यू जीरो है और डी टू की वन आ गई है, डी टू की वन आ गई है तो अब आप डी वन और डी ज़ीरो नहीं देखेंगे, डी वन और डी ज़ीरो की वैल्यू चाहे वन हो या जीरो हो, कुछ भी हो, आपका आउटपुट डी टू ही आना है। डी टू मतलब वन जीरो, टू को हम बाइनरी में वन जीरो लिखते हैं इसलिए यहाँ पर वन जीरो आ गया। ये भी वैलिड इनपुट है क्योंकि इन एक इनपुट की एटलीस्ट एक इनपुट की वैल्यू तो वन है ही ना, तो वैलिड इनपुट है ये। उसके बाद फोर्थ केस आ जाएगा कि डी थ्री की वैल्यू वन हो, डी थ्री की वैल्यू वन हो तब हम डी टू, डी वन और डी ज़ीरो इनकी वैल्यू हमको मैटर नहीं करती, हम डी थ्री को देखकर ही डिसाइड करेंगे कि आउटपुट में सिलेक्ट डी थ्री होगा क्योंकि डी थ्री की वैल्यू वन है, तो डी थ्री की वैल्यू वन है मतलब डी थ्री सिलेक्ट होगा। थ्री के लिए आपका आउटपुट क्या होता है वन वन, तो ये वन वन और वैलिड है तो वन। अब हम यहाँ पर ये जो सिक्सटीन इनपुट्स का आपका जो बनता है ना के मैप, जो सिक्सटीन का, ये जीरो जीरो से लेकर वन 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 तक, इसको हमने कॉम्पैक्ट फॉर्म में बना लिया है, तो ये हमारी कॉम्पैक्ट ट्रूथ टेबल हो गई। ठीक है, अब हम इसके लिए के मैप बना लेते हैं फॉर हमारे आउटपुट एक्स के लिए, हमारे वाई के लिए और वी के लिए तो बहुत ही आसान होगा। वी की वैल्यू जीरो तब होगी जब आपके चारों इनपुट जीरो हो और एक भी इनपुट की वैल्यू वन होगी तब आपकी वी की वैल्यू वन होगी, तो वी का तो आसान है। अब एक्स और वाई के लिए आप देख लें, तो यहाँ पर आप एक्स और वाई के लिए हम के मैप बनाते हैं। ये हम अब यहाँ पर हमने ट्रूथ टेबल बना ली है हमारी गिवन प्रायोरिटी के लिए। अब इसके अंदर अब हम के मैप बनाते हैं। तो अब यहाँ पर आप देखिए कि जब डी थ्री की हाईएस्ट प्रायोरिटी है, है ना, तो जब डी थ्री की वैल्यू वन होती है, डी थ्री की वैल्यू वन होती है तब एक्स की वैल्यू भी वन होती है, तो हम एक्स के लिए के मैप बनाते हैं। जब डी थ्री की वैल्यू वन होगी उन सारे सेल्स में हम एक्स की वैल्यू वन एंटर करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम के मैप देखते हैं फॉर एक्स। यहाँ पर देखिए डी थ्री की वैल्यू कहाँ वन है, ये ये जो है देखिए यहाँ पर ये जो फर्स्ट वेरिएबल वन वन में से ये पहला डी थ्री रिप्रेजेंट कर रहा है और बाद का वन डी टू। यहाँ पर डी थ्री की वैल्यू वन है और डी टू वेरिएबल है उसकी वैल्यू जीरो है।
तो ये जो पूरे आठ सेल्स होंगे, ये एट सेल्स होंगे, इन एट सेल्स में डी थ्री की वैल्यू वन होगी। अब डी थ्री की वैल्यू जहाँ पर वन होगी, वहाँ पर हमको एक्स वन एंटर करना है। तो इन सारे एट सेल में डी थ्री की प्रायोरिटी है, इसलिए यहाँ पर हमने वन वन एंटर कर दिया सभी तो। अब डी थ्री के बाद अगली प्रायोरिटी किसकी आ रही है आपकी? डी टू की। जब आपका डी टू वन है, डी टू की वैल्यू वन है, तब एक्स की वैल्यू फिर से वन आ रही है। तो डी टू की वैल्यू वन कहाँ है आप देखिए, यहाँ पर देखिए ज़ीरो वन, मतलब डी टू की वैल्यू इन चारों सेल्स में वन है। यहाँ पर वन वन, मतलब यहाँ डी थ्री की तो वन है लेकिन डी टू की भी वन है, लेकिन यहाँ पर प्रायोरिटी डी थ्री की थी तो उसके अकॉर्डिंग ऑलरेडी फिलिंग हो चुकी है। लेकिन अब इन सेल्स में डी टू की प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग इन चारों में one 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 enter हो जाएगा, है ना। उसके बाद अब देखते हैं नेक्स्ट में, यहाँ पर देखिए अब ये डी वन की वैल्यू वन है। डी वन की वैल्यू वन के लिए एक्स की वैल्यू जीरो आ रही है। जब डी वन की वैल्यू वन है तब एक्स की वैल्यू जीरो है। तो अब डी वन की वैल्यू वन कहाँ है? डी वन के लिए हम इधर परपेंडिकुलर आएंगे, इधर डी टू डी थ्री है, इधर डी वन डी जीरो है, तो डी वन की वैल्यू वन कहाँ पर है? आप देखिए ये जो नीचे की दो रो है इसमें डी वन की वैल्यू वन है, देखिए वन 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 जीरो और पहली वाली वैल्यू डी वन के लिए, तो दोनों में वन वन है। तो यहाँ पर हम एक्चुअली यहाँ पर इन सारों में एक्स की वैल्यू जीरो आनी चाहिए, लेकिन हमारी प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग हमने छः सेल्स तो भर दी है, तो वो छः सेल्स हमारी प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग हो गई है और ये दो, अब यहाँ पर डी वन को प्रायोरिटी मिलेगी तो यहाँ पर जीरो एंटर हो जाएगा। और हमारा लास्ट में जिसमें डी जीरो की वैल्यू वन है, डी जीरो की वैल्यू वन है, तब एक्स की वैल्यू जीरो है। तो डी जीरो की वैल्यू वन कहाँ पर है? ये देखिए ये जो दोनों रोज हैं, इन दोनों रो में डी जीरो की वैल्यू वन है। अब डी जीरो की वैल्यू वन है तो नीचे वाली रो तो बाकी की प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग भर गई है, ये वाली रो में भी ये तीन सेल्स भर चुकी हैं। अब ये एक ही सेल बचा है जिसे हम यहाँ पर जीरो एंटर करेंगे और ये जीरो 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 वाली सेल, मतलब जीरो नंबर की सेल जो पहली आपकी जीरो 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 में डोंट केयर कंडीशन आ रही है, तो यहाँ पर डोंट केयर कंडीशन आप एंटर कर देंगे। तो इस तरह से आपने सारी के मैप की एंट्री कर दी है। अब हम इसकी ग्रुपिंग करेंगे और अब हम वाई के लिए एंट्री करते हैं। तो वाई के लिए जब आपकी डी थ्री की वैल्यू वन होती है तब देखिए वाई की वैल्यू वन है, डी थ्री की प्रायोरिटी हाईएस्ट है, तो डी थ्री की वैल्यू वन, तो ये जो दो कॉलम है एग्जैक्टली इसमें डी थ्री की वैल्यू वन है, डी थ्री की वैल्यू वन है तो वाई की वैल्यू हम वन एंटर कर देंगे। उसके बाद अब आप ट्रुथ टेबल देखें, जब डी टू की वैल्यू वन है तब वाई की वैल्यू ज़ीरो है, तो डी टू की वैल्यू वन मतलब ये दो, ये दो कॉलम, तो यहाँ पर इन दो कॉलम में से ये तो डी थ्री की प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग हो गया। अब डी टू की प्रायोरिटी के लिए यहाँ पर हो जाएगा ज़ीरो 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 ज़ीरो। अब जब डी वन की वैल्यू वन है, डी वन की वैल्यू वन है तब वाई की वैल्यू वन है। अब डी वन की वैल्यू वन कहाँ है?
ये दोनों रोज़ में डी वन की वैल्यू वन है है ना? तो ये दोनों रोज़ में से ये प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग भर चुके हैं तो यहाँ पर इन दो जगह वन आ जाएगा। यहाँ पर तो डोंट केयर कंडीशन आ रही है और ये देखेंगे जब डी ज़ीरो की वैल्यू डी ज़ीरो की वैल्यू वन होती है, तब वाई की वैल्यू ज़ीरो होती है। तो यहाँ पर डी ज़ीरो की वैल्यू वन के लिए ये दो रोज़ है। तो ये वाली रो तो कंप्लीट हो चुकी है, इस रो में भी एक ही सेल बची है प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग तो यहाँ पर भी आपका ज़ीरो आ जाएगा। तो अब हम वाई के लिए भी ग्रुपिंग कर लेते हैं। ये आपका के मैप बन गया एक्स के लिए। अब एक्स के लिए के मैप बना तो आपको इसको देखते से समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पर दो एट एट के ग्रुप बन रहे हैं। देखिए, एक ये वाला ग्रुप बना एट का और एक दूसरा ये वाला बना। मतलब दो आपके एट एट के ग्रुप बने यहाँ पर। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? ये पहले वाले एट का यहाँ पर वन वन आ रहा है, दोनों में सेम आ रहा है, वन वन मतलब डी थ्री और ये दूसरे वाले एट के लिए ये वन वन आ रहा है, पीछे वाला वन वन मतलब ये डी टू के लिए है। तो आपका एक्स ये वाला ऑक्टल है, इसका आंसर आएगा डी टू और इस ऑक्टल मतलब इस आठ के ग्रुप का आंसर आएगा डी थ्री। तो आपका एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा D two plus D three. यहाँ पर वन कवर करना है हमको सारे, है ना? अब यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर ये एक एट का ग्रुपिंग हुआ है। अब हमारे ये दो वन बचते हैं। ये दो वन का यहाँ से इन दो वन के साथ कॉर्ड बनेगा, है ना? तो एक कॉर्ड और एक एट का ग्रुप हुआ है। तो एट के ग्रुप के लिए यहाँ पर ऊपर जाइए, ये दोनों वन वन आ रहे हैं। तो ये वन रिस्पेक्ट के with respect to D three है तो इसका आंसर डी थ्री आएगा। और इस कॉर्ड का आंसर आएगा, इधर परपेंडिकुलर आप जाएँगे तो वन वन क्या आ रहा है? डी वन डी वन के रिस्पेक्ट में है तो ये हो जाएगा डी वन परपेंडिकुलर जाने पर यहाँ पर आपने देखा डी टू कॉम्प्लीमेंट आ रहा है तो D one D two complement तो y is equal to हो गया y is equal to D three plus D one D two complement. यहाँ पर x और y जो हमारे आउटपुट आ रहे हैं उनकी वैल्यू निकाल ली है और आपके v की वैल्यू आ रही है ज़ीरो वन वन वन। तो अब हम इसका कॉम्बिनेशनल सर्किट बना लेते हैं इस PRIORITY ENCODER का। तो आपके ये आपके चार इनपुट है D zero, D one, D two and D three और आपको यहाँ पर एक्सप्रेशन में डी टू बार की भी जरूरत है तो आप डी टू बार के आगे नॉट गेट लगा दें। तो यहाँ तक तो डी टू है और यहाँ पर आपको मिलेगा डी टू कॉम्प्लीमेंट और आपको चाहिए D one D two complement तो डी वन और डी टू कॉम्प्लीमेंट के बीच एंड गेट है तो यहाँ पर एक एंड गेट लगा दें। तो इस एंड गेट का आपका आउटपुट हो जाएगा D one D two complement और इसके साथ प्लस डी थ्री है तो डी थ्री और D one D two complement के बीच यहाँ पर और गेट लगेगा और इसका जो आउटपुट होगा वो वाई होगा। देखिए यहाँ पर आपका आया डी थ्री और यहाँ से आपका जा रहा है D one D two complement और इन दोनों का प्लस हो गया मतलब D three plus D one D two complement तो ये वाई हो गया। अब यहाँ पर देखिए क्या है D two plus D three is equal to X तो यहाँ से लेके आइए डी टू plus D three. Plus मतलब दोनों के बीच और ऑपरेशन है, तो यहाँ पर आपका आएगा एक्स, यहाँ पर आपका एक्स आएगा। तो वी के लिए देखना है तो वी की वैल्यू जीरो तब आती है जब चारों इनपुट जीरो हो, और जब किसी भी एक इनपुट की वैल्यू वन हो, एटलीस्ट वन इनपुट की वैल्यू वन हो, तो आपके वी की वैल्यू वन आती है। तो मतलब वी की वैल्यू हो जाएगी D zero plus D one plus D two plus D three, है ना। तो यहाँ पर ये आपका क्या आया, D two plus D three तो यहीं से आ रहा है, और D zero, D zero plus D one आप यहाँ से ले लें, और यहाँ से आपका आ रहा है D two plus D three, मतलब ये आपका हो गया, ये, ये वाला जो आपका इनपुट है ये हो गया डी वन, ये डी ज़ीरो, ये D two plus D three. तो इन चारों के बीच और ऑपरेशन है, तो और ऑपरेशन में यहाँ पर एक और गेट लगा देंगे तो यहाँ पर वी आ जाएगा। तो मतलब कोई भी D zero, D one, D two और डी थ्री किसी भी एक की वैल्यू वन होगी तो वी की वैल्यू वन आएगी, और जब चारों की वैल्यू जीरो होगी तो zero plus zero plus zero plus zero मतलब जीरो आएगा। तो इस तरीके से ये आपका PRIORITY ENCODER का यहाँ पर हमने डिज़ाइन किया है, जिसमें डी थ्री की हाईएस्ट प्रायोरिटी है। आपकी प्रायोरिटी किधर बढ़ रही है, इस तरह से डी थ्री की यहाँ पर हाईएस्ट प्रायोरिटी है, है ना। अब इसका जो एग्जैक्ट हम ये देखिए, ये पूरा आपको दिख रहा है यहाँ पर फोर इनपुट PRIORITY ENCODER। अब इसके नेक्स्ट, नेक्स्ट जो वीडियो मैं अपलोड करूंगी उस वीडियो में क्या होगा, हमारी डी जीरो की हाईएस्ट प्रायोरिटी रहेगी, डी जीरो की हाईएस्ट प्रायोरिटी रहेगी, डी जीरो से कम प्रायोरिटी डी वन की, डी वन से कम प्रायोरिटी डी टू की, डी टू से कम प्रायोरिटी डी थ्री की। मतलब इस, ये जो प्रायोरिटी इस डायरेक्शन में बढ़ रही है उस वीडियो में हमारी प्रायोरिटी अलग हो जाएगी, हमारी प्रायोरिटी डी जीरो की हाईएस्ट प्रायोरिटी रहेगी, तो हमारा PRIORITY ENCODER का कॉम्बिनेशनल सर्किट भी चेंज हो जाएगा। तो आप वो वाला वीडियो भी ज़रूर देखिएगा, दोनों वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है PRIORITY ENCODER के। और वो जो जिसमें डी जीरो की प्रायोरिटी है सबसे ज़्यादा, वो Morris Mano and Michael D Selletti book का क्वेश्चन नंबर 4.29 भी है, तो वो क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा और ये इसका दूसरा एग्जाम्पल भी आपको मिल जाएगा। तो thank you for watching the video. If you are liking our videos then please like, subscribe and share our channel and support us, and your comment and your feedback is always valuable for us. So please keep commenting, keep encouraging us.